नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की विशेष पेशकश खास मुलाकात में। मानवीय जीवन जो है उसकी जो उत्पत्ति होती है तो वहां से लेके उसके पूरे जीवन काल में कभी ना कभी ऐसा दौर आता है कि जब उसे किसी ना किसी बात के लिए, अपने शारीरिक स्वास्थ्य के लिए, मानसिक स्वास्थ्य के लिए कहीं ना कहीं अस्पताल जाना पड़ता है। और जब हम अस्पताल की कल्पना करते हैं तो हम ये सोचते हैं कि हमें एक ऐसा वातावरण मिले जहां जाते ही हमें कहीं ना कहीं एक वो पॉजिटिविटी मिले, हम अपने आप को सुख में और ऐसा विश्वास हमें मिले कि यहाँ पे हमारा ठीक होना बहुत ही ज़रूरी है और हो ही जाएंगे, एक पॉजिटिव वे वहां पर आती है। तो एक ऐसा ही वातावरण देने की कोशिश जहां पर होती है, आज हम उसी संस्था के बारे में बात करें। मैं बात कर रहा हूं integrity super speciality hospital and research institute के बारे में, और जिसके बारे में जानकारी देने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है Dr Pankaj Dhoble, जिनका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। इंटीग्रिटी जो research hospital, super speciality multi speciality hospital है आपका और रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है। अ, मेरा बड़ा कुतूहल है, सबसे पहले तो बहुत सी बातें आपसे समझनी है। इंटीग्रिटी ये शब्द कैसे आपको सूझा और इसके पीछे की क्या भावना थी?
इंटीग्रिटी हॉस्पिटल जैसे हम दो दोस्तों ने मिलकर बनाया है, मैं और मेरे दोस्त हैं, काफ़ी सालों से हम दोस्त हैं।
जी। जी।
हमारा दोनों का एक थिंकिंग बोलो, प्रोसेस बोलो, वो एक ही है। हमारा आ, सोचने की जो हमारे लिंकिंग होती है वो भी एक है। हम दोनों ने मिलकर फिर इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी मतलब आप एक मिल के काम कर रहे हो, इंटीग्रेटेड काम कर रहे हो।
जी। जी।
हमारा उद्देश्य यही था कि हम लोगों को अच्छी सेवाएं दें।
जी।
अब उद्देश्य सेवा देना सबका ही होता है।
जी।
हम चाहते थे कि लोगों को एक होमली एटमॉस्फेयर मिले। आप पेशेंट जब हमारे पास आता है बीमार होकर, तो वो वो चाहता है कि उसकी जो पीड़ा है, उसकी जो दर्द है वो कम हो जाए, कम हो जाए।
जी। दर्द है, उसकी तकलीफ है,
अब हॉस्पिटल्स बहुत है, सब अपनी अपनी तरफ से कोशिश करते हैं। हम भी चाहते हैं कि हम भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें, पेशेंट को होमली एनवायरनमेंट दे, उसको ऐसा वातावरण दे कि तो उसको उसको उसका लगे कि उसकी बीमारी वो वातावरण या फिर डॉक्टर्स की कोशिश से बहुत जल्द ठीक हो जाएगी।
एक विश्वास उसके मन में पैदा हो।
विश्वास रहे उनका पेशेंट के साथ, हमारा उसका एक होमली एटमॉस्फेयर बने और उसके साथ हमारे लिंकअप्स बने, ताकि हम उसको महसूस करा सके कि वो घर में ही अच्छा ट्रीटमेंट ले रहा है।
सही बात है, एक बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में एक जो एटमॉस्फेयर या वहाँ के जो स्टाफ का जो एक कोऑर्डिनेशन है पेशेंट के साथ में और उनके जो भी अभिभावक रहते हैं उनके साथ में जो उनका परिवार रहता है, उनको इस तरह से ट्रीटमेंट मिले कि उनमें एक विश्वास पैदा हो कि हाँ यार, यहाँ पर हमें एक बेहतर ट्रीटमेंट मिल सकती है।
हाँ हाँ, और हम चाहते हैं कि डॉक्टर पेशेंट जो रिलेशनशिप जो कुछ सालों में लोगों का विश्वास उड़ गया है, हम फिर से प्रस्थापित कर पाए।
जी। जी। ये ये बहुत सही सही बात की है सर आप।
पेशेंट पेशेंट को लगे कि नहीं, डॉक्टर सिर्फ डॉक्टर नहीं है कि उसको बस देख के इलाज करके चला जा रहा है, वो उसका एक सदस्य है, उसका मित्र है, या फिर उनका कुछ कोई सदस्य है, घर का कोई सदस्य है जो उनकी देखभाल कर रहा है, ट्रीटमेंट तो कर ही रहा है, एक अपनापन दे रहा है।
जी। जी। एक अपनापन अपनापन जो अपनापन जो है वो लगना बहुत अ, सर आप मेडिकल प्रोफेशन में हैं और आपकी भी एक जर्नी रही होगी, एक थॉट प्रोसेस रही होगी कि ए, कहीं ना कहीं अ, काम करते करते कि मेरा एक ऐसा हॉस्पिटल मैंने बनाया चाहिए बनाना चाहिए जहाँ पर अ, बेहतर सेवा मैं दे सकूं। डॉक्टर पंकज ढोबले की अपनी जीवनी क्या है, ये भी हमारे दर्शक जानना चाहेंगे।
मैं nagpur से ही हूँ, मेरा पूरा नाम है पंकज गुंडेराव ढोबले।
जी।
फादर पहले आर्मी में थे, फिर बैंक में थे। फाइनेंशियल क्राइसिस इनिशियल हमने देखा है।
जी।
ये तो ऊपर वाले की दुआ है, माँ बाप का आशीर्वाद है कि हम मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ।
आशीर्वाद है।
मेरा एम बी बी एस मैंने जी एम सी nagpur से ही किया 2004 में, फिर उसके बाद स्पेशलाइजेशन किया एम डी मेडिसिन में 2009 में कंप्लीट हुआ गवर्नमेंट हॉस्पिटल सोलापुर से।
जी।
फिर मैं nagpur आया, काफ़ी हॉस्पिटल्स में मैंने काम किया। वहाँ आप एज सच कंसल्टेंट या फिर विजिटिंग करके काम करते हो।
जी।
जब आप काम करते हो तो आपको समझ में आता है कि ठीक है, आप सेवाएं तो दे रहे हो, लेकिन एक वक्त के बाद, एक समय के बाद आपको ऐसा लगता है कि नहीं, ऐसा कुछ अपना होना चाहिए जहां हम पेशेंट से डायरेक्ट कोऑर्डिनेट कर सकें, जहां मैनेजमेंट में हमारा पूरा इन्वॉल्वमेंट हो, हर चीज़ में डिसीजन हो।
और हर चीज में डिसीजन आपका हो।
अब होता कैसा है, आप जब किसी और हॉस्पिटल में जाते हो तो आपको सिर्फ पेशेंट को देख के उनको ट्रीट करना है, उसमें बाकी किसी का डिसीजन आप नहीं कर सकते।
जी। जी। कभी आपको ये लगा ये ऐसा करते करते ज- कभी ज- अलग जगह पे कि एक डॉक्टरी पेशे के साथ में अ, वो सारी फ्रीडम आपको नहीं मिल रहा है जो आपको चाहिए था?
हाँ, नहीं होता है। आप कोई किसी भी अस्पताल में जाते हो, उसका ओनर तो कोई और होता है, आप सिर्फ जाते हो, आप विजिटिंग पेशेंट्स को देखते हो, पेशेंट को जो आप चाहते हो उसको काउंसलिंग का सब कुछ हो, लेकिन उसका फाइनल डिसीजन जो ओनर है हॉस्पिटल वही लेंगे, आप नहीं ले सकते।
जी। जी। जी।
तो इस दौरान आ, मुझे मेरे मित्र डॉक्टर अमोल कोकास उनसे मुलाकात हुई एक हॉस्पिटल में, जहां हमने करीब छः सात साल काम साथ में काम किया।
जी। जी।
हमारे थिंकिंग प्रोसेस एक थे, मित्र बन गए थे, थिंकिंग प्रोसेस हमारा इक्वल था।
जी।
उनकी भी इच्छा थी कि कुछ किया जाए, लेकिन हॉस्पिटल आप जानते हो, हॉस्पिटल आज के दौर में खड़ा करना कोई मामूली बात नहीं है।
बिल्कुल सही बात है।
आपको बहुत सारी परमिशंस लेनी होती है, गवर्नमेंट की परमिशंस है, एनएमसी की परमिशंस है।
जी।
वो लेते लेते करते करते अल्टीमेटली वो भगवान की दया थी, हमारे माता पिता का आशीर्वाद था जो हम ये इंटीग्रिटी हॉस्पिटल खड़ा कर पाए और शुरुआत कर पाए।
प्रयासों में ही इंटीग्रिटी थी।
प्रयासों में इंटीग्रिटी थी,
<laughs> तो जिसकी वजह से इंटीग्रिटी का सपना कहीं ना कहीं अ, साकार होता हुआ नजर आता है।
सपना साकार हुआ।
अ, इंटीग्रिटी हॉस्पिटल की हम जब बात करते हैं तो वहाँ पर क्या-क्या फैसिलिटीज हमारे पेशेंट्स को वहाँ पर आप प्रदान करते हैं सर?
इंटीग्रिटी एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है।
जी।
जैसे मैं फिजिशियन हूँ, एमडी मेडिसिन।
जी।
मेरे मित्र डॉक्टर अमोल कोकास वो आईसीयू स्पेशलिस्ट, इंटेंसिविस्ट।
जी।
तो मेडिसिन आईसीयू तो हम है ही, आईसीयू हमारे पास ट्वेंटी फोर बाई सेवन की फैसिलिटीज़ है। वहाँ आईसीयू में जो फीवर के पेशेंट आते हैं, निमोनिया हो गया, कोविड पेशेंट्स हो गए, venti general OPD, ventilator patients, poison, सभी।
जी, जनरल ओपीडी की हम बात करें तो।
उसके अलावा डॉक्टर भाविका ढोबले गायनेकोलॉजिस्ट है, वो पूरे मैटरनिटी प्रेगनेंसी केसेस देखती है।
जी। जी।
उसके अलावा हमारे पास डॉक्टर संजय डाकोर एक सर्जन है, जो जनरल सर्जन है प्लस लेप्रोस्कोपिक सर्जरी करते हैं।
जी।
ऑर्थोपेडिशियन है हमारे पास जो फ्रैक्चर्स, जॉइंट रिप्लेसमेंट करते हैं। न्यूरो सर्जन है, कार्डियोलॉजिस्ट है, न्यूरोलॉजिस्ट है, हिमेटोलॉजिस्ट। हमारे पास डायलिसिस की भी सुविधा है। डायलिसिस हो गया, उसके बाद x ray, सोनोग्राफी मशीन, ईसीजी, जो बेसिक फैसिलिटीज़ होनी चाहिए एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में, वो सब है हमारे पास।
जी। जी।
सुपर स्पेशलिटी के हिसाब से हमारे पास सीटी स्कैन बस एक कुछ महीनों की बात है जो हमने ऑर्डर कर चुके हैं, वो भी हमारे पास आ जाएगा।
जी।
और आगे के हिसाब से हमारे प्लान्स ये है कि हम एक कैथ लैब, कैथ लैब मतलब जहाँ पेशेंट्स का हार्ट का इलाज तो होता ही है, लेकिन हम एंजियोप्लास्टी एंजियोग्राफी भी कर पाए, वो भी एक एक ही इसमें हो जाए।
जी। हाँ, हाँ। एक ही एक ही जी।
उसके लिए भी कुछ वक्त लगेगा लेकिन वो भी हो जाएगा,
मतलब अभी जो एक दौर जो शुरू किया हुआ है और उसको हम एक ऐसे मुकाम पर लेके जा रहे हैं कि एक ही स्टेशन में आने का पेशेंट को सारी सुविधाएं वही के वही मिल जाए, ताकि उसको कहीं भी बहुत ज़्यादा इधर-उधर करने की ज़रूरत ना पड़े।
सारी सुविधा मिल जाए, ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है।
डॉक्टर साहब, आज के दौर में एक मेडिकल प्रोफेशन की तरफ देख, जैसा आपने भी अपनी बातों में कहा कि कहीं ना कहीं मेडिकल प्रोफेशन की तरफ देखने का नज़रिया जो है लोगों का बदल गया था, तो क्या इसकी वजह क्या हो सकती है? एज अ मेडिकल प्रोफेशन आप क्या समझते
नहीं, अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बाकी हॉस्पिटल्स कैसा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं।
हैं? जी।
सभी लोग अपने अपने हिसाब से प्रयास कर रहे हैं।
जी।
अब कुछ चीज़ें होती है, आप कुछ पेशेंट्स को समझ नहीं आता या फिर उनको बराबर समझाया नहीं जाता।
जी।
मैं किसी का ये नहीं करूँगा, हर, हर कोई अपनी अपनी कोशिश, जनरल बात कर रहा हूँ, हर कोई अपनी अपनी कोशिश करता है।
एक जनरल बात करते हैं हम, हाँ।
मेरा थॉट प्रोसेस यही था मेरे मित्र का कि हम जब पेशेंट से जुड़े तो उसको ऐसा लगे कि भाई ये डॉक्टर तो है लेकिन मेरा मित्र भी है, मेरा मित्र मेरा फैमिली सदस्य है जो मुझे समझा सके कि मुझे हुआ क्या है।
जी। जी। जी।
बहुत सारी बीमारियाँ क्रॉनिक होती है, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, उसके लिए कॉम्प्लिकेशन लेके आते हैं। ठीक तो बहुत लोग करते हैं, हम भी करते हैं, बाकी सब भी ठीक करते हैं, लेकिन पेशेंट का फिजिकली, इमोशनली, मेंटली ये ठीक होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
पेशेंट्स का आप यूज रूटीन देखो, बहुत सारे पेशेंट का ऐसा भी होता है कि नहीं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स तो हमारी पहुंच के बाहर है।
जी।
आजकल प्राइवेट हॉस्पिटल जाना मतलब बहुत बड़ी बात है, ये तो हम सोच भी नहीं सकते। ये जो धारणा है, ठीक है, फाइनेंशियली होता है, लेकिन जो भी हम कर सकते हैं अपनी तरफ से, जितना अफोर्डेबिलिटी बना सकते हैं, वो हम कोशिश कर रहे हैं कि जितना अफोर्डेबल बने उतना अफोर्डेबल बनाया जाए, ताकि पेशेंट्स को उसका फ़ायदा हो और पेशेंट्स हमसे जुड़े रहे।
जी। डॉक्टर साहब, आज के ज- जैसे आपने एक्सपेंसेस की बात की, तो कई बार एक्सपेंसेस जो है वो सही आप बात कही आपने कि आमतौर पर एक्सपेंसेस का ब- बहुत एक बहुत बड़ा सवाल सामने खड़ा हो जाता है, लेकिन उसके लिए भी एक सुविधा है। मेडिक्लेम की हम बात करते हैं तो मेडिक्लेम की सुविधा अपने पास में उपलब्ध है?
मेडिक्लेम है, अपने पास उपलब्ध है। हम लोगों को ये जागरूक करना चाहते हैं कि आप मेडिक्लेम लीजिए, इंश्योरेंस लीजिए, हेल्थ इंश्योरेंस।
तो जी।
बहुत लोग आज भी हमने देखे हैं कि वो इंश्योरेंस आए कि वो अवॉइड कर देते हैं।
जी।
जब उनको कुछ बीमारी होती है, जब उनको बताओ कि ये आपने मेडिकल क्लेम पहले ही ले चुके होते हैं तो आपको इसका फ़ायदा मिलता था। तो लोगों को जागरूक करना भी ज़रूरी है। हमारे यहाँ कैशलेस फैसिलिटीज़ होती है और थर्ड पार्टी एम्पैनलमेंट जो होते हैं, गवर्नमेंट के जो C G H S W C L, वो अभी इन पाइप है because of new hospital.
जी। ji.
लेकिन टी पी एस में कुछ हमारे पास आ चुके हैं और hardly within a one month of time हमारे पास सभी टी पी एस जो ये होते हैं इंश्योरेंस, वो सब आ जाएंगे।
जी, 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 जी। अ, हम आपको एक स-, जो सवाल है, बड़ा अहम सवाल है जो मैंने शायद पहले ही पूछ लेना चाहिए था। इंटीग्रिटी हॉस्पिटल अगर आना है हमारे, अ, पेशेंट्स को जो अगर आना चाहते हैं, उसके लिए एड्रेस बताना बड़ा ज़रूरी है, तो लोकेशन हमें ज़रूर आपको बताना पड़ेगा।
अब एरिया देखा दिघोरी स्क्वायर सबको पता है, उमरेड रोड दिघोरी स्क्वायर।
जी। जी।
आप जब ताजबाग से दिघोरी के चौक चौक की तरफ आते हो, आपको सब दिघोरी चौक से लेफ्ट लेना है। लेफ्ट लोगे तो वहाँ आता आगे जाके आता है खरबी स्क्वायर।
जी।
जस्ट वो दिघोरी स्क्वायर से खरबी स्क्वायर के बीच मेन रोड पे ही हमारा हॉस्पिटल है, लेफ्ट हैंड साइड में।
कि स्वामीनारायण मंदिर की तरफ जब हम रुख करते
हाँ, उतना दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप दिघोरी स्क्वायर तो बहुत कॉमन ही है।
जी।
आजकल तो ऑनलाइन फैसिलिटीज़ काफ़ी हो गई, गूगल मैप्स, हमारा गूगल पे भी आप देख सकते हो, जस्ट वेबसाइट पे बनी हुई है हमारे, जस्ट डायल पे भी आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा।
बिल्कुल, आप गूगल सर्च कर सकते हैं, वेबसाइट भी बनी हुई है अपनी और बहुत बेहतरीन वेबसाइट बनी हुई है, आप इंटीग्रिटी हॉस्पिटल से।
और बस आपको दिघोरी स्क्वायर से खरबी चौक के बीच ही रहना है। वहाँ हमारे बीच बीच में बैनर्स भी लगे हुए हैं सुविधा के लिए, नंबर्स दिए हुए हैं।
जी।
आपको कुछ लगता है कोऑर्डिनेशन में डिफिकल्टी, आप हमें फ़ोन कीजिए।
बिल्कुल, और स्क्रीन पर भी नंबर चल रहे हैं इंटीग्रिटी हॉस्पिटल के, तो आपको किसी भी अपनी बीमारी के बारे में कंसल्टेशन की ज़रूरत हो तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अ, डॉक्टर साहब, एक आज के दौर में जहां हम आधुनिकता की बात करते हैं, मेडिकल प्रोफेशन की तरफ बात करते हैं, तो लोग, जो आपने भी कहा कि प्राइवेट हॉस्पिटल की तरफ जाने का झुकाव कम होता है, मैं तो ये, हमने तो ये भी देखा है कि जब भी हम किसी, अ, फार्मेसी में जाते हैं और प्रिस्क्रिप्शन देते हैं तो आजू-बाजू के लोग बोलते हैं यार मेरा सर दर्द दे रहा है या मुझे ये बीमारी है तो आप मुझे कोई गोली दे दो, और वो एक, अ, सॉर्ट ऑफ सेल्फ मेडिकेशन का दौर चल रहा है। तो क्या ये, अ, पेशेंट के लिए खतरनाक साबित हो सकता है?
देखिए ऐसा होता है कि सेल्फ मेडिकेशंस कुछ हद तक मामूली के लिए, बुखार के लिए आप पैरासीटामोल ले लो, ये ठीक है, लेकिन कोई भी दवाई विदाउट डॉक्टर्स प्रिस्क्रिप्शन नहीं लेना चाहिए।
जी।
उसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं मैं आपको जस्ट एग्जांपल से बताता हूँ।
जी।
बहुत लोगों को क्या होता है, मुझे बुखार आया, मुझे एंटीबायोटिक चाहिए। आप फार्मेसी में जाओगे, एंटीबायोटिक मांगोगे, वो दे देगा, लेकिन उससे नुकसान क्या होगा? एंटीबायोटिक आपको वायरल अगर बुखार है तो एंटीबायोटिक कोई काम नहीं करेगी।
जी।
आप अगर उसको लेते हो तो उसका आपको रेजिस्टेंस डेवलप हो जाएगा। अगर सच में आपको उसकी अगर ज़रूरत कभी आगे पड़ी वो एंटीबायोटिक की, तो उस वक्त वो काम नहीं करेगी।
आप बस होता क्या है लोगों का कि डॉक्टर के पास क्यों जाना जब हमारे पास काम हो रहा है, तो हम यहीं से ले लेते हैं।
जी।
आजकल अब बस फीस भी अफोर्डेबल है बहुत जगह, आप डॉक्टर के पास जाइए, चेकअप कराइए प्रॉपर और उस हिसाब से मेडिसिन लीजिए।
जी।
सेल्फ मेडिकेशन एक हद तक थोड़ा सा डेंजरस भी होता है।
डॉक्टर साहब, चलते चलते एज ए डॉक्टर प्रोफेशनल आप पूरे जितने भी दर्शक हमें देख रहे हैं, एक स्वस्थ जीवन जीने के लिए एक precaution is better than cure की हम जो बात करते हैं, तो आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
वो तो मैं कहूँगा prevention is always better than cure.
Yes.
Being a doctor हम हम देखते हैं पेशेंट्स पेशेंट्स की सफरिंग से गुजरते हैं। अब इस डॉक्टर मतलब पेशेंट्स आना, हम नहीं चाहते कि कोई बीमार हो, लेकिन आप अपनी जीवन शैली प्रॉपर रखो, खाने का ध्यान, आपकी रूटीन एक्सरसाइज, आपको ठीक है आपको कुछ बीमारियां पहले से डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन, उसका आप केयर कीजिए।
जी।
आजकल स्वस्थ जीवन शैली में काफ़ी चीज़ें अवेलेबल हैं, योगा कीजिए।
जी।
बहुत लोगों को लगता है इससे क्या होगा, लेकिन उसमें बहुत सच में बहुत फ़ायदे हैं। रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए, आपका लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, खाने का उसको मेंटेन कीजिए, सिगरेट अल्कोहल अवॉइड कीजिए। ये आप चीज़ें अगर बेसिक भी करते हो तो आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग होगा कि आपको जो बीमारियां बाहर से लगने वाली है वो इम्यून सिस्टम ही फाइट करेगा।
बराबर।
इम्यून सिस्टम फाइट करेगा तो आपकी बीमारी तो वैसे ही ठीक हो जाएगी।
हमारे साथ में Dr Pankaj Dhoble थे जो कि इंटीग्रिटी हॉस्पिटल के Director हैं और ये बेहतरीन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने की यहाँ पर हमेशा कोशिश की जाती है। मुस्कुराते हुए यहाँ पर आपको सेवा प्रदान की जाएगी। इंटीग्रिटी हॉस्पिटल दिघोरी चौक से बिल्कुल नज़दीक है, काफ़ी सारा मास एरिया है और वहाँ से आप इस फैसिलिटी का लाभ ले सकते हैं। मैं धन्यवाद करना चाहूँगा Dr Pankaj जी का कि उन्होंने आप हमारे पास में आए, आज इतने हमारे लोगों से बात की और बहुत सारी जो चीज़ें हमारे मन में चल रही थी उसका उन्होंने समाधान भी किया। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे स्टूडियो में आने।
शुक्रिया, थैंक you, थैंक यू, शुक्रिया।